उसी तरह पूर्णांक के निम्नलिखित जोड़े के लिए a equal to B Q plus R समीकरण लिखने का प्रयास करें। अगर a का मान 17 है और b का मान 6। यहाँ पे सोचने वाली बात यह है कि 17 से कम परिणाम प्राप्त करने के लिए 6 को हम अधिकतम किस संख्या से गुणा कर सकते हैं। इस सवाल का जवाब दो है, क्योंकि हम जानते हैं कि 6 को 3 पे गुणा करने से 18 प्राप्त होता है, जो कि 17 से बड़ा है। इसीलिए हम ये ज्ञात कर सकते हैं कि 17 इक्वल टू छः गुणा दो प्लस आर. तो पहले सवाल का जवाब हमारे पास दो आ गया। अब अगर हमको आर को ज्ञात करना है तो हमको इस समीकरण को देखना पड़ेगा, जहाँ पे 17 बराबर छः गुणा दो प्लस आर है। ये दो वही दो है जो हमने पिछले सवाल के जवाब में निकाला है। इस समीकरण से अगर हम आर का मान ज्ञात करना चाहें तो हम पाँच ज्ञात करेंगे। तो दूसरे सवाल का उत्तर हो गया पाँच। इसलिए हम लिख सकते हैं कि सत्रह बराबर छः गुणा दो प्लस पाँच, ये पाँच वही पाँच है जो हमने दूसरे सवाल के उत्तर में निकाला है। उसी तरह a equal to पाँच और b equal to बारह के लिए q और r ज्ञात करने का प्रयास करें। जब आप इसे हल करेंगे तो आप देखेंगे कि पाँच बराबर बारह गुणा शून्य प्लस पाँच, जिसमें q का मान शून्य और r का मान पाँच है। कृपया इसको अपनी कॉपी में नोट कर लें। A और B के किसी भी दिए गए सेट के लिए Q और R अद्वितीय होते हैं। हमने a equal to सत्रह और b equal to छः वाले उदाहरण में देखा था कि हमारे पास जो समीकरण आया है सत्रह बराबर छः गुणा दो प्लस पाँच, उसमें q बराबर दो और r बराबर पाँच आया था। हमारे दूसरे उदाहरण में a बराबर पाँच और b बराबर बारह था, जिसका समीकरण आया था पाँच बराबर बारह गुणा शून्य प्लस पाँच, जहाँ पे q शून्य आया था और r पाँच आया था।
हम यूक्लिड की विभाजन प्रमेयिका को निम्नानुसार बता सकते हैं। दो धनात्मक पूर्णांक a और b के लिए ऐसी अद्वितीय पूर्ण संख्याएँ q और r होती हैं, जिससे a बराबर b into q plus r होता है, जहाँ पे कि r शून्य और b के बीच का एक संख्या है। कृपया इसको नोट कर लें।